Hello everyone, test of knowledge में आपका स्वागत है। सफलता की कुंजी, अब तैयारी हम करेंगे स्लोगन के साथ। मैं Tarun Kumar Sharma modern Indian history part 18 लेकर आया हूं। अब हिंदी में भी उपलब्ध है इसके लेक्चर। सो, आगे बढ़ने से पहले टेस्ट ऑफ नॉलेज की तरफ से जो टाइम टेबल सेट किया गया है, मतलब चेंज किया गया है, उसको आपको ध्यान देना पड़ेगा। सुबह के चार बजे जिस तरीके से हमारी करंट अफेयर्स क्लासेस होती थी, उसी तरीके से करंट अफेयर्स क्लासेस चलती रहेंगी, जो सुबह सुबह चार बजे आपके पास आ जाएगी। लेकिन बाद बाकी जो क्लासेस है वो कुछ दिनों के लिए रोक दी गई है, बिकॉज करीबन 84 वीडियोस हमारे प्लेलिस्ट पे रखे गए हैं। आप पहले उन वीडियो को देखिए। और अभी हमने इंडियन पॉलिटी की जो क्लासेस है 12 बजे से हटाकर 1 बजे कर दी है। इसका मतलब है इंडियन पॉलिटी के लिए हमें और भी ज़्यादा समय चाहिए, क्योंकि वो आधे घंटे में कवर नहीं हो पाएगा, इतना वास्ट सिलेबस है। तो करीबन मुझे एक से डेढ़ घंटे, कहीं कहीं दो घंटे भी क्लासेस कंटिन्यू लेने पड़ेंगे। तो आपका सहयोग मेरे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तभी हम इंडियन पॉलिटी में अच्छे तरीके से स्कोर कर पाएंगे। तो आगे बढ़ने से पहले इंडियन पॉलिटी की जो क्लासेस है वो बता दिया जाए। एम लक्ष्मीकांत की सिक्स एडिशन सीरीज हमारी शुरू हो चुकी है, जो 18 तारीख से कंटिन्यू चल रही है। करीबन चार वीडियो हमारे आ चुके हैं, कल एक और वीडियो आएगा, तो प्लीज आप जरूर देखिएगा उस वीडियो को। अब आगे देख लेते हैं MODERN INDIAN HISTORY के ऊपर एक पहला क्वेश्चन जो है, who establish the Indian civil liberties union in 1936 AD? 1936 ईस्वी में भारतीय सिविल लिबर्टीज यूनियन किसने स्थापित की थी? सुभाष चंद्र बोस, बाल गंगाधर तिलक, जवाहरलाल नेहरू या राजेंद्र प्रसाद? इसका करेक्ट आंसर देख लेते हैं। इसका करेक्ट आंसर है जवाहरलाल नेहरू। जवाहरलाल नेहरू ने क्या किया था, जो इंडियन सिविल लिबर्टीज यूनियन है, माने जो सिविल लिबर्टीज यूनियन है, भारतीय सिविल लिबर्टीज यूनियन, उसकी स्थापना 1936, 1936 में की थी। इसका मेन काम क्या था, ये जो फंडामेंटल राइट्स है, मूल अधिकार जो होते हैं, ह्यूमन फंडामेंटल राइट्स जो होते हैं, मानव के जो मूल अधिकार होते हैं, उसके लिए ये आंदोलन कर रहे थे इसमें, ठीक है। तो इंडियन सिविल लिबर्टीज यूनियन का मकसद क्या था, फंडामेंटल राइट्स किसके लिए, मानव के लिए, माने ह्यूमंस के लिए। Next, Who gave the title of Mahamana to Madan Mohan Malviya? Madan Mohan Malviya को महामना की उपाधि किसने दी थी? दादा भाई नौरोजी, गोपाल कृष्ण गोखले, रविंद्रनाथ टैगोर या बाल गंगाधर तिलक? तो इसका करेक्ट आंसर देख लेते हैं। रविंद्रनाथ टैगोर ने जो मदन मोहन मालवीय है उनको क्या किया था, महामना की उपाधि दी थी। मदन मोहन मालवीय जो थे वो एक प्रमुख नेता थे, वो इंपॉर्टेंट लीडर थे। कहाँ के? इंडियन नेशनल कांग्रेस के, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के ये प्रमुख नेता थे, माने इंपॉर्टेंट लीडर हुआ करते थे। और इन्होंने ही क्या किया था, बनारस में 1916 में, मतलब बनारस में, मैं लिख के बताता हूं आपको, नाइनटीन, ओके, थोड़ा पेन में दिक्कत होती है, तो 1916, 1916 में इन्होंने क्या किया था, जो बनारस हिंदू विश्वविद्यालय, बनारस यूनिवर्सिटी जो है, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी को स्टैब्लिश किया था। ये फाउंडर थे बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के। कौन? मदन मोहन मालवीय। रविन्द्रनाथ टैगोर ने इन्हें क्या कहा था? महामना की उपाधि दी थी। जो टाइटल है महामना की उपाधि किसने दी थी? रविंद्रनाथ टैगोर ने। और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बताता हूं, ये करंट अफेयर्स का पॉइंट हो सकता है। तो महामना की उपाधि इन्हें मिल गई, लेकिन मरने के बाद, मरने के बाद क्या हुआ, उन 2015 में इनको एक भारत रत्न से भी नवाजा गया। इनको भारत रत्न कब मिला? मदन मोहन मालवीय को मरने के बाद, और कब? 2015 में, ठीक है। तो इनको भारत रत्न भी मिल गया है 2015 में, इसको याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। तो नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। Who was the founder of Naujawan Bharat Sabha? Naujawan Bharat Sabha के संस्थापक कौन थे? बीसी पाल, जी सुब्रमण्यन अय्यर, सरदार भगत सिंह या रुक्मणी लक्ष्मीपति? तो इसका करेक्ट आंसर देख लेते हैं, सरदार भगत सिंह इसके फाउंडर हुआ करते थे, ठीक है। तो नौजवान भारत सभा के संस्थापक कौन थे, फाउंडर कौन थे? तो सरदार भगत सिंह इसके फाउंडर थे। अगर मैं और इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन की बात करूं, और इंपॉर्टेंट जो सभा थी अगर मैं बात करूं उसकी, तो और कौन से कौन से सभा थे, जैसे अभिनव, आप नोट डाउन करिएगा, अभिनव भारत सोसाइटी, ओके, इसको नोट डाउन करिए, अभिनव भारत सोसाइटी, इसको किसने बनाया था, इसके फाउंडर कौन थे? वी डी सावरकर थे। मैं फिर से एक बार रिपीट कर रहा हूं, अभिनव भारत सोसाइटी, इसके फाउंडर कौन थे? वी डी सावरकर। एक और मित्र मेला, मित्र मेला के भी फाउंडर कौन थे? वी डी सावरकर ही थे। तो दो फाउंडर हो गए, माने दो संस्था के फाउंडर कौन थे? वी डी सावरकर। पहला अभिनव भारत सोसाइटी, दूसरा मित्र मेला। और एक है जो अनुशीलन समिति, ओके, अनुशीलन समिति जो थी, अनुशीलन कमेटी, इसके फाउंडर कौन थे? बारिंद्र कुमार घोष। बारिंद्र कुमार घोष, याद रखिएगा, बी से मैं बोल रहा हूं, बारिंद्र कुमार घोष। तो किसके थे? अनुशीलन कमेटी के, अनुशीलन समिति हिंदी में कहते हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं, where was the first colony of Dutch establish in India? तो डच की जो भारत में पहली बस्ती थी वो कहाँ स्थापित की गई थी, बताइए। तो मसूलीपट्टनम ऑप्शन है, पुलिकट है, सूरत है और अहमदाबाद है। तो इसका करेक्ट आंसर देख लेते हैं, पुलिकट। तो डचों ने क्या किया था, अपनी जो पहली जो कॉलोनी थी, पहली जो बस्ती थी, उसको पुलिकट में स्टैब्लिश किया था। और कब स्टैब्लिश किया था, ये डेट इंपॉर्टेंट, इसको नोट डाउन करिए, 1602। मैं पेन का यूज कर रहा हूं, 1602, 16, सॉरी, 1600।
माने 1602। मैं इसको फिर से लिख दे रहा हूं, 1602। ओके, ये 6 है, ये 6 है। 1602 में क्या हुआ था, इन्होंने जो डच थे उन्होंने क्या किया था, ये मसूली जो पुलीकट है, पुलीकट में अपनी फर्स्ट कॉलोनी, फर्स्ट बस्ती जो थी स्टैब्लिश की थी। और ये किस कितने सालों तक बस्ती स्टैब्लिश करने की बात थी, 21 ईयर, 20, फिर से लिख रहा हूं मैं, 21 ईयर। ओके, ये ईयर है, ये याद रखना है आपको, ये ईयर है। 21 ईयर के लिए इन्होंने क्या किया था, ये बस्ती स्टैब्लिश किए थे। आखिर क्यों स्टैब्लिश किए थे, क्योंकि मसाले का व्यापार करना था इन्हें। ओके, मसाले जो हम लोग खाते हैं मसाले, ठीक है, उस मसाले का व्यापार करना था, वो भी एकदम सोल करना था, एकाधिकार, इनके जगह में और कोई नहीं आ सकता था, ये भी आपको याद रखना है। तो पहली बस्ती कहाँ थी, पुलिकट में, और कब, 1602 में। कितने सालों के लिए अकेले माने बिजनेस करते ये, 21 इयर्स के लिए। आई होप क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। When did Cripps Mission, when did Cripps Mission come to India? Cripps Mission Bharat कब आया था? 1946, 1945, 1942 या 1940? तो इसका करेक्ट आंसर देख लेते हैं। इसका करेक्ट आंसर है 1942। जो मार्च 1942, क्या याद रखना है आपको, मार्च, मार्च, ओके, मार्च 1942, मार्च याद रखना अपना। मार्च 1942 में एक आदमी थे जिनका नाम था sir Stafford Cripps, sir Stafford Cripps. Okay, फिर से लिख दे रहा हूं मैं, sir, sorry, sir Stafford, Stafford, sir Stafford Cripps. Okay, थोड़ा समझ जाइएगा, कोशिश तो कर रहा हूं लिखने की। तो सर स्टेफोर्ड क्रिप्स ने क्या किया था, क्रिप्स मिशन को लेकर वो आए थे। एक्चुअली वो एक मिशन लेकर आए थे। इसका काम क्या था, उन्हीं के नाम पर ये मिशन का नाम रख दिया गया क्रिप्स मिशन। ओके, तो सर स्टेफोर्ड क्रिप्स क्या किए थे, मार्च 1942 में भारत आए, और क्या किस लिए आए थे, इनका उद्देश्य क्या था, मोटो क्या था कि संविधान सभा भारत में जो कॉन्स्टिट्यूशन है क्या भारत में बनने लायक है, तो उसी को क्या करने आए थे, उसकी संभावना तलाशने आए थे, देखने आए थे कि क्या इंडियन को अगर संविधान बना के दिया जाए क्या वो लोग संभाल पाएंगे, इस तरह का सिचुएशन था, उस तरह की कंडीशन को समझने के लिए आए थे। तो क्रिप्स मिशन का यही काम था। ओके, और भी बहुत कुछ था लेकिन उतना डिटेल में नहीं जाना, हम इंडियन पॉलिटी की क्लासेस कर रहे हैं, उसमें सब डिस्कस करेंगे हम, डोंट वरी।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। In which session of Indian National Congress was Gandhi ji appointed as the president? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कौन से अधिवेशन में गांधी जी अध्यक्ष नियुक्त किए गए थे? कौन सा अधिवेशन था? कैलकाटा, मद्रास, बेलगांव या लाहौर? इसका करेक्ट आंसर देख लेते हैं, बेलगांव। तो गांधी जी जो थे वो बेलगांव का जो सेशन हुआ था इंडियन नेशनल कांग्रेस का, उसके प्रेसिडेंट बने थे, उसके अध्यक्ष बने थे। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के जो बेलगांव अधिवेशन कब हुआ था? वो हुआ था 1924 में। आपको याद रखना पड़ेगा 1924 में क्या हुआ था? बेलगांव में इंडियन नेशनल कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था, सेशन हुआ था, और उसमें गांधी जी क्या बने थे? प्रेसिडेंट बने थे। ठीक है, क्लियर हो गया। नेक्स्ट देख लेते हैं। When was the Quit India movement started by Gandhi ji? Gandhi ji द्वारा भारत छोड़ो आंदोलन कब शुरू किया गया था? 1943, 1941, 1942 या फिर 1940? तो इसका करेक्ट आंसर देख लेते हैं 1942। तो गांधी जी द्वारा जो भारत छोड़ो आंदोलन था वो 1942 में स्टार्ट किया गया था। ठीक है, लेकिन आपको डेट भी याद रखनी पड़ेगी, मंथ भी याद रखना पड़ेगा। ठीक है, तो इसका डेट क्या है? इसका डेट है एट, ओके, एट अगस्त। क्या है? एट अगस्त, एट अगस्त 1942। 8 अगस्त 1942 में क्या हुआ था? ये जो है, ये जो गांधी जी क्या किए थे, ये आंदोलन की शुरुआत किए थे। ओके, और ये कहाँ हुआ था, कौन से सेशन में? ये बंबई सेशन था। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के बंबई अधिवेशन में क्या हुआ था, भारत छोड़ो आंदोलन जो है, क्विट इंडिया मूवमेंट है, वो 8 अगस्त 1942 में क्या हुआ, शुरू किया गया था। इसे एक और नाम से जाना जाता है, इसे अगस्त क्रांति भी कहा जाता है। ओके, ओके, इसे अगस्त क्रांति भी कहा जाता है, याद रखना पड़ेगा आपको, अगस्त क्रांति के नाम से भी जाना जाता है ये, बिकॉज ये अगस्त में हुआ था, इसीलिए इसको अगस्त क्रांति भी कहा जाता है। ओके, अगस्त रिवोल्ट आप कह सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। Who was the founder of the Swatantrata Party? Swatantrata Party के संस्थापक कौन थे? बीजी तिलक, दादा भाई नौरोजी, गोपाल कृष्ण गोखले या सी राज राजगोपालाचारी? तो स्वतंत्रता पार्टी के संस्थापक कौन थे? इसका करेक्ट आंसर देख लेते हैं, सी राजगोपालाचारी जो थे वो स्वतंत्रता पार्टी के संस्थापक हुआ करते थे। और ये स्वतंत्रता पार्टी कब बनकर तैयार हुई थी ये भी देख लेते हैं। इसकी स्थापना जो हुई थी वो 1950 फिफ्टी सेवन में। ओके, 1957 में क्या हुआ था, ये जो स्वतंत्रता पार्टी है वो सी राजागोपालाचारी, श्री राजागोपालाचारी ने बनाई थी। ओके, तो 1957 आपको याद रखना है, स्वतंत्रता पार्टी आपको नाम याद रखना है। और कौन फाउंडर थे? C Rajagopalachari. Okay, next question देख लेते हैं। Satyashodhak Samaj was founded by whom? किनके द्वारा सत्यशोधक समाज की स्थापना की गई थी? Mahatma Gandhi, Jyotiba Phule, doctor B R Ambedkar या स्वामी विवेकानंद? सत्यशोधक समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो इसका करेक्ट आंसर देख लेते हैं, ज्योतिबा फूले के द्वारा क्या हुआ था, सत्यशोधक समाज की स्थापना की गई थी। अब इनके बारे में थोड़ा जानते हैं। सत्यशोधक जो ज्योतिबा फूले थे उन्होंने 1875, कब? eighteen hundred, eighteen hundred seventy five, eighteen hundred seventy five में इन्होंने क्या किया था, ये जो सत्यशोधक समाज था इसका नाम ही था यही, सत्यशोधक समाज की स्थापना की थी। ओके, अब यहाँ पर क्या था कि इस, इसका मेन मोटो क्या था, उद्देश्य क्या था कि ये जो ब्राह्मण होते हैं, ओके, जो ब्राह्मण नहीं होते हैं पुजारी, तो इनके जो कुरीतियां थी, माने जो अंधविश्वास थे, वो क्या क्या करते थे कि मूर्ति पूजा करना, जो हम लोग पूजा करते हैं, कर्म कांड करना, माने यज्ञ व्यज्ञ करना, जैसे नहीं होते कि पूजा पाठ करते हैं, हवन करते हैं हम लोग, फिर जो अपने बारे में गुणगान करना, पुजारी लोग अपने अपने को सबसे ऊपर रखते थे, ठीक है। आपने सुना भी होगा चार वर्ण हुआ करते थे, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, आपको याद है ना वो ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, तो उसी में से ब्राह्मण अपने आप को सबसे ऊपर मानते थे। तो इसको भी आ, माने इनके ऊपर जो ये इन लोग सोचते हम ही सबसे ऊपर ऊपर है। फिर पुनर्जन्म, ब्राह्मण क्या बोलते थे कि आदमी मर के फिर से जन्म लेता है, ठीक है, आत्मा मरती, माने इंसान शरीर मरता है, आत्मा नहीं मरती, इस तरह का कॉन्सेप्ट देते थे इन लोग। और अगर स्वर्ग का सिद्धांत देते थे कि आप हमसे हमसे हमेशा माने नीचे माने रहो, आपको स्वर्ग में जगह मिलेगी, इस तरीके से कॉन्सेप्ट चलाते थे। तो इसी का विरोध कौन कर रहे थे? ज्योतिबा फूले। तो सत्यशोधक समाज एक्चुअली था क्या, ये ब्राह्मण जो एक्टिविटीज थी, अंधविश्वास था, ओके, तो उसका विरोध करना था, ठीक ना। अब क्या हुआ कि ये जो विरोध करते थे, ओके, तो विरोध किसके विरोध में थे, माने ये जो ज्योतिबा फुले किसका विरोध कर रहे थे, ब्राह्मणों का, और इसके पीछे रीजन क्या था, यही अंधविश्वास, और कोई रीजन नहीं था, इसीलिए इन्होंने इसकी सत्यशोधक समाज की स्थापना की थी विरोध की वजह से। तो आपको नोट डाउन कर लेना है जो जो मैं पॉइंट बोल रहा हूँ। नेक्स्ट देख लेते हैं।
Who among the following was the founder of Abhinav Bharat Samaj? निम्न में से कौन अभिनव भारत समाज के संस्थापक थे? अभिनव भारत समाज के संस्थापक कौन थे? चार ऑप्शन है, लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक, विनायक दामोदर सावरकर या बिपिन चंद्र पाल। तो इसका करेक्ट आंसर देख लेते हैं, विनायक दामोदर सावरकर इसका करेक्ट आंसर है। इनके बारे में बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बताने वाला हूं, आप pen paper pen and copy लेकर बैठिए। ओके, तो अब पॉइंट के बारे में बता रहा हूँ, नोट डाउन करिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मुझे आ, लग रहा है कि ये क्वेश्चन आ सकता है अभी हाल फिलहाल के एग्जाम में। अभिनव भारत समाज जो था, इसके एस्टेब्लिश जो किया गया था वो स्वतंत्रता जो सेनानी थे, ये स्वतंत्रता में हाँ हिस्सा लिए थे, माने आ, जो इंडियन जो फ्रीडम स्ट्रगल था, ओके, इंडियन फ्रीडम मूवमेंट था, उसमें ये लीड रोल प्ले कर रहे थे। इनका नाम था विनायक वीर विनायक साव, विनायक दामोदर सावरकर। वीर विनायक दामोदर सावरकर क्या किए थे 1904 में स्वतंत्रता, ये जो था ना अभिनव भारत, कब स्टैब्लिश हुआ था? 1904 में। इसको नोट डाउन करिएगा। ये जो आप देख रहे हो अभिनव भारत, ये कब बना था? अभिनव भारत समाज 1904 में बनकर तैयार हो गया था। और इसका मेन मोटो क्या था? जो इंडिपेंडेंट है, माने स्वतंत्रता प्राप्त करना, इंडिपेंडेंट प्राप्त करना, ठीक है, माने आजादी को हासिल करना, इसका मेन मोटो ये था। और जैसे ही स्वतंत्रता मिलती है, जैसे ही हम आजाद होते हैं, ठीक है, और 1952 में इन्होंने क्या किया, इस संस्था को खत्म कर दिया। तो इस संस्था को बनाया गया था, देखिए 1904 में, इसका मोटो क्या था? स्वतंत्रता हासिल करना। अब ये बताइए, आप किसी चीज के लिए कोई काम करते हो और वो कंप्लीट हो जाता है, फिर उस चीज का कोई मतलब होता है क्या? नहीं। तो सिंपल सी बात है, अगर आप देखो, मैं फॉर एग्जांपल बताता हूँ, आप एक स्टूडेंट हो, आप एग्जाम के लिए क्या कर रहे हो, नोट्स तैयार कर रहे हो। जब आपको नौकरी मिल जाएगी, ठीक है, जब आपको नौकरी मिल जाएगी, फिर वो नोट्स क्या आपके लिए काम का है क्या? बिल्कुल नहीं होगा। इसका मतलब है ये जो इंस्टीट्यूशन, ये जो संस्था बनी थी, ये जो समाज बना था, उसका स्टैब्लिशमेंट ईयर था 1904 और मोटो क्या था? आजादी हासिल करना। अब ये आजादी तो मिल गई, फिर इसका कोई काम होगा क्या? नहीं होगा। तो 1952 में क्या हुआ फिर, 1952, नोट डाउन करिएगा, 1952 में क्या हुआ, जो सावरकर जी थे, यही विनायक दामोदर सावरकर, इन्होंने इस संस्था को खत्म कर दिया, रोल प्ले खत्म हो गया था। लेकिन अब एक इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए, अब क्या हुआ 2006 में, इन 2006, 2006 में क्या हुआ, फिर से इस संस्था को बनाया गया, फिर से इस संस्था को बनाया गया 2006 में। तो देखिए बना कब, 1904, 1904 में, खत्म कब कर दिया गया सावरकर जी के द्वारा 1952 में। लेकिन फिर से 2006 में कौन बना दिया, ठीक है, तो इसको बनाने वाले जो थे, इसको फिर से बनाए थे। ओके, तो इनको बनाने वाले जो थे वो नाथूराम गोडसे की भतीजी थी। ओके, भतीजी थी और उनका नाम क्या था? हिमानी सावरकर। उनकी भतीजे का नाम क्या था? हिमानी, हिमानी, नोट डाउन करिएगा, हिमानी सावरकर। इनकी भतीजी का नाम था हिमानी सावरकर। और डेट कब था? 2006, 2006 में इन्होंने क्या किया, फिर से अभिनव भारत समाज स्टार्ट कर दिया। ठीक है, और इसको बाद में, शुरुआत में, स्टार्टिंग में किस नाम से जाना जाता था? शुरुआत में अभिनव भारत के नाम से नहीं जाना जाता था इसको, शुरुआत में इसको मित्र मेला के नाम से जाना जाता था। शुरुआत में क्या नाम से जाना जाता था? सॉरी यहां लिख देता हूं मैं ऊपर, मित्र, ओके, मित्र माने फ्रेंड, मित्र मेला। शुरुआत में इसे किस नाम से जाना जाता था? मित्र मेला के नाम से जाना जाता था। ठीक है, तो आई होप ये भी क्लियर हो गया होगा आपको। तो अब आगे देखते हैं। आज का सेशन हमारे क्वेश्चन का था, वो 10 क्वेश्चन कंप्लीट हो गए। अब क्विज टाइम के 2 क्वेश्चन हैं, तो आपको कमेंट बॉक्स पर ये बताना है इसका आंसर क्या होगा, और जितने भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसका आंसर दिया करिए। The national anthem of Bangladesh Amar Sonar Bangla was composed by. Bangladesh का राष्ट्रगान आमार सोनार बांग्ला की रचना किसके द्वारा की गई थी? रविंद्रनाथ टैगोर, सरोजनी नायडू, सुरेंद्रनाथ बनर्जी या आनंद मोहन बोस? चार ऑप्शन है, आपको कमेंट बॉक्स पर इसका आंसर बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Who is the, who is known as tiger of Mysore? Tiger of Mysore के नाम से कौन जाना जाता है? हैदर अली, टीपू सुल्तान, यदुराय वेदयकर, वेदयार या फिर कृष्णदेव राय? चार ऑप्शन है, हैदर अली, टीपू सुल्तान, यदुराय वोदेयार या कृष्णदेव राय। गाइस आपको कमेंट बॉक्स पर इसके आंसर बताने हैं। अगर सेशन पसंद आए तो लाइक करना ना भूले। जितने क्वेश्चन पूछे गए उसका कमेंट बॉक्स पर आंसर दीजिए और ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए ताकि इस लॉकडाउन में दूसरे की भी मदद हो सके। और पीडीएफ लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया, आप वहां से जाकर पीडीएफ को फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड कर सकते हैं। हमारे टेलीग्राम चैनल को भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। प्रीवियस वीडियो देखने के लिए आप हमारे प्लेलिस्ट में जाइए। अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है कैसे प्लेलिस्ट को देखा जाए तो आप test of knowledge YouTube channel में सर्च करिए। वहां पे जब टेस्ट ऑफ नॉलेज आएगा तो हमारे चैनल पे क्लिक करने के बाद प्लेलिस्ट का भी ऑप्शन आ जाएगा। ओके, वहां सारे वीडियोस के अलग-अलग फोल्डर बनाए गए हैं, माने हर एक सब्जेक्ट के लिए जो जो सब्जेक्ट हुए हमारे तरफ से वीडियोस अलग-अलग फोल्डर में हैं, तो आप जाके देख सकते हैं। प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि इंस्टेंट नोटिफिकेशन आपके पास आ जाए। और अब मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद सुबह 4 बजे करंट अफेयर्स के साथ। Thanks for watching, thank you.